आज हम लोग इस वीडियो में भारतीय समाज सुधारक Raja Rammohan Roy, Mahadev Govind Ranade, Swami Dayanand Saraswati के बारे में कुछ रोचक बातें जानेंगे।
ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो पाने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Raja Rammohan Roy.
Raja Rammohan Roy का जन्म 22 मई 1772 को राधानगर, बंगाल में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। इनके पिता का नाम रमाकांत तथा माता का नाम तारिणी देवी था।
Raja Rammohan Roy ब्रह्म समाज आत्मीय सभा के संस्थापक एवं जन जागरण और सामाजिक सुधार आंदोलन के प्रणेता थे।
ये भारतीय भाषाई प्रेस के प्रवर्तक तथा बंगाल में नव जागरण युग के पितामह भी थे। 15 वर्ष की आयु तक उन्हें बंगाली, संस्कृत, अरबी तथा फारसी का ज्ञान हो गया था। Raja Rammohan Roy सती प्रथा, बाल विवाह जैसी सामाजिक बुराइयों के उन्मूलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। उन्होंने जाति व्यवस्था, छुआछूत, अंधविश्वास और नशीली दवाओं के इस्तेमाल के विरुद्ध भी अभियान चलाया था। इन्होंने 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह उस समय का आधुनिक कॉलेज था।
वर्ष 1825 में उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की, जहां भारतीय शिक्षण और पश्चिमी सामाजिक एवं भौतिक विज्ञान दोनों पाठ्यक्रमों को पढ़ाया जाता था। राम मोहन राजा शब्द के प्रचलित अर्थों में राजा नहीं थे। उनके नाम के साथ यह शब्द तब जुड़ा जब दिल्ली के तत्कालीन मुगल शासक बादशाह अकबर द्वितीय ने उन्हें राजा की उपाधि दी। Mahadev Govind Ranade.
न्यायमूर्ति महादेव गोविंद रानाडे का जन्म 18 जनवरी 1842 को नासिक, महाराष्ट्र के एक छोटे से कस्बे निफाड़ में हुआ था। वह भारत के प्रसिद्ध राष्ट्रवादी, समाज सुधारक, विद्वान एवं न्यायविद थे। उन्हें महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। महादेव गोविंद रानाडे स्वदेशी के प्रबल समर्थक थे। ये अपने जीवन काल में कई प्रतिष्ठित पदों पर आसीन रहे, जिसमें बॉम्बे विधान परिषद का सदस्य, केंद्र सरकार के वित्त समिति के सदस्य और बॉम्बे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जैसे पद शामिल हैं।
Mahadev Govind Ranade ने सामाजिक कुरीतियां जैसे बाल विवाह, विधवाओं का मुंडन, शादी विवाह और समारोहों में जरूरत से ज्यादा खर्च एवं विदेश यात्रा के लिए जातिगत भेदभाव का पुरजोर विरोध किया। इसके साथ साथ उन्होंने विधवा पुनर्विवाह और स्त्री शिक्षा पर भी बल दिया। इसके लिए उन्होंने एक समिति विधवा विवाह मंडल की स्थापना भी की। रानाडे ने पुणे सार्वजनिक सभा की स्थापना की और बाद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापकों में से एक बने। Mahadev Govind Ranade Deccan Educational Society के संस्थापकों में भी प्रमुख थे। अपने मित्रों डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग, बाल मंगेश वांगले एवं वामन आबाजी मोदक के संग रानाडे ने प्रार्थना समाज की स्थापना की, जो कि ब्रह्म समाज से प्रेरित एक हिंदूवादी आंदोलन था। रानाडे ने सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक विषयों पर अनेक लेख और पुस्तकें लिखी हैं।
Swami Dayanand Saraswati.
Swami Dayanand Saraswati का नाम मूल शंकर अंबाशंकर तिवारी था। स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म 12 फरवरी 1824 को गुजरात के टंकारा में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम करसन जी लालजी तिवारी और माता का नाम यशोदाबाई था। इन्होंने 21 वर्ष की आयु में सन्यासी जीवन का चुनाव किया और सत्य की खोज में वो 15 वर्ष तक तपस्वी के रूप में भटकते रहे। स्वामी दयानंद 19वीं सदी के नवजागरण के सूर्य थे, जिन्होंने मध्ययुगीन अंधकार का नाश किया। 1875 में स्वामी दयानंद ने बंबई में आर्य समाज की स्थापना की और वेदों की ओर लौटो का नारा दिया। वह एक भारतीय दार्शनिक, आधुनिक भारत के चिंतक और सामाजिक नेता थे। स्वामी दयानंद सरस्वती जी के दृष्टिकोण को साकार करने के लिए वर्ष 1886 में DAV school अस्तित्व में आए। महर्षि दयानंद ने तत्कालीन समाज में व्याप्त सामाजिक कुरीतियों, अंधविश्वासों, बुराइयों और पाखंडों का खंडन व विरोध किया। उन्होंने ही सबसे पहले स्वराज का नारा दिया, जिसे बाद में लोकमान्य तिलक ने आगे बढ़ाया। इन्होंने अंग्रेजी हुकूमत का कड़ा विरोध किया और देश को आर्य भाषा अर्थात हिंदी के प्रति जागरूक बनाया था। महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने बाल विवाह और सती प्रथा का विरोध किया एवं विधवा पुनर्विवाह के लिए लोगों को जागरूक किया था।
स्वामी जी ने सदैव नारी शक्ति का समर्थन किया। उनका मानना था कि नारी शिक्षा ही समाज का विकास है। उन्होंने नारी को समाज का आधार कहा। दयानंद सरस्वती जी का एक स्वप्न था जो आज तक अधूरा है। वो सभी धर्मों और उनके अनुयायी को एक ही ध्वज तले बैठा देखना चाहते थे।
Thank you for watching. Dear kids, please like and share this video. For more updates and informative videos, kindly subscribe this channel.